जुनना चाहते हैं उनको भी आप जुनने के लिए सहायता करें ताके पिता परमेशर आज का वचन हम सब के जीवन के लिए प्रभु जी बड़ी आशिश का कारण होने पाए धनेवाद प्रभु जी अभी तक संबाला है इस सबा को पिता जो बाकी समय है प्रभु उसको भी आपके हाथों में सौंपते हैं आपका आत्मा प्रभु जी हम सब की अगवाई करें ये प्राथना ये बिंति हम अपने उधार करता शीगर आने बाले प्रभु येश्यू मसी के अतिप अभितर और सामर्थी नाम में होकर मांग लेते हैं आमीन अन्याबाद भाई अभी का समय हमारे प्रिया भाई जांसन तलीप के हाथ में सौंप देते हैं वह प्रभु के वचल को हमारे बीच में दे ब्रदर जगदेव मेरे इमेज को हाइलेट कर सकते हैं क्या राइट क्लिक करने पर हाइलाइट यदि मेनू आइटम दिखता है तो उसको ज़राद अबा दें में जो कंड्रोल पैनल आता है जहां लोगों का नाम दिया हुआ है यहां पर मेरे नाम पर राइट क्लिक करें ब्रदर कर दिया है हाइलाइट उसमें अपना स्पोट लाइट फॉर एवरिवन आप जो रिकार्ट कर रहे हैं उसमें मेरा चेहरा कंप्लीट आएगा स्टैंप साइज का नहीं आएगा वेलकम ब्रदर आज पर मेश्वर ने इस तरह से जो मौका दिया है उसके लिए मैं प्रभू का शुक्र गुजार हूँ कि भाई जगदेव जिनसे काफी समय से मेरे तालूकात हैं और जिनसे बीच वीच वे बाठी रहती है और इतना ही नहीं मेरे एक प्रचारक है उतर भारत में कुछ लोग़ों को मैं काफी पसंद करता हूं उन में से एक है भाई जगदेव उन्होंने और महिलपुर की मंडल ने मुझे इस तरह से जो इंविटेशन दिया, उसके लिए मैं सबका आभारी हूँ. Quickly मैं जरा अपना परिचे दे दू, मेरी पढ़ाई लिखाई सब ग्वालियर की है, मध्यप्रदेश ग्वालियर. नौकरी भी वहीं की है, मैंने वहीं पर नौकरी की थी, और जब मैं ग्वालियर में कॉलेज में पढ़ रहा था, उस समय मुझे प्रभु की और से बुलाहट हुई, और मैंने अपने जीवन को प्रभु के हाथ में समर्पित किया, कि प्रभु जब आप मुझे बता देंगे क कि ये समय उचित है, उस समय मैं नौकरी या पढ़ाई छोड़कर आपकी सेवा में आजाओंगा, ये 1971 की बात है, 1984 में प्रभु ने ये बात सपष्ट की कि अब वे चाते हैं कि मैं प्रभु की सेवा में जाओं, मैं जिस स्कूल में पढ़ता था, उसी स्कूल में मैं उस सम 84 में और मैं प्रभु की सेवा में आया, लेकिन मेरी मंडली के एल्डर्स की इचाती कि मैं एजुकेशन डिपार्टमेंट में एक कदम, हमेशे एक प्यार मेरा वहां रहे, तो 1984 से लेकर 1994 तक मैं जिस यूनिवर्सिटी में मैंने पढ़ाई की है, वहीं पर विजिटिंग प पढ़ता था, फिर से दुबारा स्ट्रोक हुआ, दोनों बार मेरे आखों की रोशनी चली गई, तीसरी बार 1993 में जब स्ट्रोक आया, तो डॉक्टर्स ने कहा कि ये आखिरी स्ट्रोक है, इसके बाद जो भी आएगा वो तुमको अपने साथ ले जाएगा, और इसलिए ग् 1994 में केरल में कुछी नाम की जगह पर आकर सेटल हो गया, सब लोगों ने पूछा कि वाप रहिए जॉनसन फिलिप वहां केरल में जाके क्या करेगा, क्योंकि वहां की भाषा जानता नहीं है, और यहां की भाषा का वहां कोई उप्योग नहीं है, लेकिन इन सब के पीछे प्रभू की इच्छा थी, और पिछले ये कोवेड के आने से पहले लगबख चार साल हमारी मंडली में एक बहुत बड़ी हिंदी सभा होती थी, मेरी ही मंडली के एक आति उत्साही युवा के द्वारा प्रभू ने उस सभा का प्रार्यम किया, और वहां एक दर्जन से आई हुए और उडिसा से आई हुए भाईयों ने प्रभू को ग्रहन किया, हम लोग बस बप्तिसमे के लिए उनको ट्रेनिंग दे रहे थे कि कोविड आ गया और उसके साथ हमारी सभा बंध हो गई, एक परिवार ने बप्तिसमा स्वीकार किया, एक पिता और दो पुत्रि आई हमारे साथ संगती में हैं, यह मेरा परिचे, भाई जगदेव ने जब मुझ से कहा, पुरिष्ट और स्त्री और मंडली तो मुझे वाकई में बहुत अच्छा लगा, इसके पीछे कारण है, कारण यह है कि हम में से हर व्यक्ति को प्रभू ने एक बुलाहट से बुला आप कहेंगे, हे ब्रदर जॉन्सन, मैं प्रभू की सेवा में नहीं हूं, मुझे कोई बुलाहट नहीं मिली है, यह हमारी गलत फेमी है कि जो लोग प्रभू की सेवा में हैं, बुलाहट सिर्फ उनको मिलती है, ऐसा नहीं है, हर मसीही को प्रभू ने बुलाया है, और एक म वो तो मुदाहरण है पहला कुरिंतियों सात्वा अध्याय कंप्लीट अध्याय दिवाह के बारे में हैं और उस कंप्लीट अध्याय में कम से कम आधा दर्जन बार विवाह से संबंदित ये शब्दाया बुलाहट जिसका मतलब है कि एक विश्वासी कप्ल के लिए दंपती क लिए इवन वैवाहिक जीवन एक बुलाहट है चोंकि प्रभु ने हम सब को इस तरह से एक बुलाहट से बुलाया है इस कारण हमें से हर व्यक्ति को अच्छी तरह से समझ लेनी चाहिए कि हमारी बुलाहट क्या है स्त्रीयों की बुलाहट अलग है पुरिशों की common भी हो सकते हैं लेकिन यदि हमें अपनी बुलाहट के बारे में समझना हो तो पहले हमें समझना होगा कि पुरिशों से प्रभु क्या उम्मीद करते हैं और इसको समझने के लिए प्रभु ने मदद की तो हम तीन क्लास में प्रभु के वचन से इन बातों को देखेंगे उसके लिए प्रिश्ट भुमी के रूप में हम उत्पती की पुस्तक पहले अध्याय के चब्वी से आगे पड़ें उत्पती एक चब्वी से आगे महां हम देखते हैं फिर पर्मेश्वर ने कहा हम मनिश को अपने स्वरूप के अनुसार अपनी समानता में बनाएं इस बात को ध्यान से अपने मन में रखें मनिश को पर्मेश्वर ने अपने स्वरूप के अनुसार अपनी समानता में बनाया है और इस कारण यदि पदमेश्वर ने हमारे जीवन के लिए जो योजना बनाई है वो योजना हमारे जीवन में पूरी होनी है और पदमेश्वर के ब्लूप्रिंट के अनुसार यदि हमको चलना है तो हमें इस बात को हमेशा याद रखना होगा कि मैं और आप पुरिश और स् पुर्थवीपरी पूर्मेस्वर human को अपने सौरूब के अनसार उत्पन किया ये सरफ पुरिश के लिए नहीं हैा अगे हम देखते नर औ करके उसने मनिश्यों की स्रिष्टी की और प्रिदमेश्वर ने उनको आश्रिष्टी और उनसे कहा फूलो फलो पृत्वी में भर जाओ और उसको अपने वश में कर लो और समुद्र की मचलियों तथा आकाश के पक्षियों और पृत्वी पर रेंगने वाले सब जंतों पर अधिकार रखो जिसका मतलब यह हुआ कि हमसे जो करने को कहा गया है वो हमें पदमेश्वर के सुरूप में हमारी जो स्रिष्टी हुई है उस स्रिष्टी का एक function है उसका एक कारी है इसको हम ना भूलें जिसका मतलब यह भी है कि प्रती दिन हम जो कुछ करते हैं उसमें हर कारी में हमें याद रखना चाहिए कि मैं यह कारी इसलिए कर रहा हूं कि मुझे पदमेश्वर ने अपने सुरूप में बनाया है और मुझे बुलाया है कि मैं पदमेश्वर के सुरूप में होकर इन कारियों को करूं 29 पद से आगे हम देखते हैं फिर पदमेश्वर ने उ जिनमें जीवन के प्राण है, उन सब के खाने के लिए मैंने हरे हरे छोटे पेड़ दियें, वैसा ही हो गया, सृष्टी वर्नन है, सृष्टी वर्नन को प्रॉपरली समझ के हम पजमेश्वर के सुरूप में सिर्जे गये हैं, इसको समझने के बाद सृष्टी के प्रती हमार स्वेपद में हम देखते हैं, तब परमेश्वर ने जो कुछ बनाया था सब को देखा, तो क्या देखा कि वो बहुत ही अच्छा है, अच्छा है नहीं कहा है, बहुत ही अच्छा है, जिसका मतलब यह है कि ना केवल हमको परमेश्वर के सुरूप में हमारी सृष्टी बलकि मनिश के अलावा पर मेश्वर ने जिस चीज की भी स्रिष्टी की थी सब सर्वोतम था यहां से पूरिश और स्त्री के बारे में समझना हो तो आरम यहां से होना चाहिए उसके बाद दो तीन चीजें और समझना जिरूरिये मनिश ने अपने स्वयम के चुनाव से पाप किया पापी हो गए यह तो हम जानते हैं लेकिन उसके कारण मनिश की जीवन में जो बदलाव आया उसका फल हम देखते हैं उत्पती छटे अध्याय के पांचवे पद में उसके पहले ही काईन ने हाबेल की हत्या की वो तो हम जानते ही हैं लेकिन सब जग विश्व व्यापी तरीके से मनिश के पाप का क्या फल हुआ यह हम देखते हैं उत्पती छे के पांच में जहां हम देखते हैं जहोवा ने देखा कि मनिश्यों की बुराई पृत्वी पर बढ़ गई है और उनके मन के विचार में जो कुछ उत्पन होता है निरंतर बुराही होता है परमेश्वर ने अपने सुरूप में जो देख जिसके बारे में परमेश्वर ने गवाही दे कि सब कुछ अच्छा है आज स्तिती यह है कि मनिश्यों की बुराई पृत्वी पर अतलब सारे विश्व में बढ़ गई है और उसके मन के विचार में जो कुछ उत्पन होता है निरंतर बुराही है तो यदि हम अपने जीवन को परमेश्वर की इच्छा के अनुसार बिताना चाहते हैं तो ये दो परमेश्वर की बुलाहट के अनुसार उपियोगी तरीके से बिताना चाहते हैं तो हमें ये जो बुराई हमको नियंतरंड में लेती है उस पर नियंतरंड करना होगा उसके लिए प्रभु का भजन बहुत सारी बातें बताता है भजन 14 के 2 और 2 से 4 में हम फिर से देखते है भजन 14 का 2 से 4 ये सब हमें मन में रखना होगा परमेश्वर ने सुर्क से मनिश्वों पर दृष्टी की कि देखे कि कोई बुद्धिमान कोई परमेश्वर का खोजी है या नहीं नहीं वे सब के सब भटग गए सब के सब भरष्ट हो गए कोई सुकर्मी नहीं एक भी नहीं क्या किसी अनर्तकारी को कुछ भी ग्यान नहीं रहता जो मेरे लोगों को ऐसे खा जाते हैं जैसे रोटी और पर्मेश्वर का नाम नहीं लेते इसके साथ यर्मिया की पत्री 17 का नौबी आप जरह नोट कर लें और समय मिले तो उसको जरह पढ़ लें ये प्रिष्ट भूमी म को साफ साफ पता देती है कि पदमेश्वर ने सब कुछ सर्वोत्म बनाया लेकिन मनिश्य पाप में फसने के कारण पदमेश्वर के सुरूप में होते हुए भी मनिश्य का जुकाओ बुराई की तरफ और सर्फ बुराई की तरफ है इससे सम्धित एक और रफरेंस भी मैं आपको दे रहा हूँ जिसको समय बचाने के लिए मैं पढ़ूंगा नहीं लेकिन जरा अपनी डायरी में नोट कर लें मरकुस सात्वा अध्याए 21 से 23 आप कहेंगे कि ब्रदर ये सारी बातें तो अविश्वासियों के बारे में लागू होती हैं मैं तो एक विश्वासी और इसका रेंड मेरा जीवन बहुत पवित्र है ये एक्चली ब्रदर ये लोगों के बीच में एक बड़ा महा रोग है कि हम अपने आपको बहुत पवित्र समझते हैं बेहत पवित्र समझते हैं हमारे जीवन में कोई अशुद्धी नहीं है कोई गलती नहीं कोई डाला है, उन टीचर्स का असर है जो हम इस तरह से गलत तरीके से सोचते हैं। इफीशियों की पतरी चौथे अधियाए के बाइस से जरां हम पढ़ेंगे, जहां विश्वासियों के बारे में कहा गया है। इफीशियों की पतरी 4X22 में हम पढ़ते हैं। तुम अगले चाल चलन के, मतलब पिछले चाल चलन के पूराने मनिश्यत्व को, जो भर्माने वाली अभिलाशाओं के अनुसार भ्रष्ट होता जाता है, उतार डालो, ये विश्वासियों से कहा गया है, अपने मन के आत्मिक स्वभाव में नए बनते जाओ, नए मनिश्यत्व को पहन लो, जो पडमेश्वर के अनुसार सत्ति की धार्मिक्ता पवित्रता में स्रजा गया है, इस कारण, याद रखें ये विश्वासियों से कहा गया है, जूट बोलना छोड़कर हर एक अपने पड़ोसी से सच बोले, ये विश्वासियों से कहा गया है, क्योंकि हम आपस में एक दूसरे के अंग हैं, क्रोध तो करो, पाप मत करो, सूर्य अस्थोने तक तुमारा क्रोध ना रहे, ना शैतान को आउसर दो, चोरी करने वाला फूर चोरी ना करे, बरन भले कामों करने में अपने हाथ से परिश्रम करे, 39, कोई गंदी बात तुमारे मुझ से न न, ये विश्वासियों से ये बात कही जा रहे है, कोई गंदी बात तुमारे मुझ से न न निकले, आवे शक्ता के अनुसर वही जो उन्नती के लिए उत्तम हो, 30, परमेश्वर के पवितरात्मा को शोकित मत करो, 31, सब प्रकार की कडवाहट और प्रकोप और क्रोध और कलव और निंदा सब बैरभाव तुमसे दूर किया जाए, 32, एक दूसरे पर कृपालू, करुना मैं हो और जैसे पजमेश्वर ने मसी में तुमारे अपराद श्मा किये, वैसे ही तुम भी एक दूसरे के अपराद श्मा करो, विश्वासियों से कहा गया है, ऐसे बहुत सारे विश्वासी हैं, यदि किसी और विश्वासी से कोई भी मन मुटाव हो जाए, तो शेखन ने करते, ग्रीटिंग नहीं करते, अभिवादन नहीं करते, ये भारती स्वभाव है, हमारा स्वभाव है कि इट का जवाब मैं पत्थर से दूँगा, यदि तुमने मेरी बुराई की है, तो मैं उस का जवाब इस तरह से दूँगा कि आए इंदा, तुम पानी भी नहीं मंगोगे, प्रभू का वचन याद दिलाता है कि ये व्यवहार विश्वासियों के लिए उचित नहीं है, और इसलिए ये सारे जो स्टेट्मेंट मैंने आपके सामने पड़े हैं, ये पुरिशों, स् पर लें और फुरसत में पढ़ लें, पहला पत्रस, दूसरा अध्याए एक और दो, उसी तरह से पहला पत्रस, दूसरा अध्याए ग्यारा, बारा, पहला पत्रस, दूसरा अध्याए सोला, ये सब विश्वासियों से कहा गया है, इस बात को याद रखें, अब अगली बात जो मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, हम में से हर व्यक्ति, जिस समाज में रहता है, उस समाज में जीने के लिए प्रभु के द्वारा बुलाया गया है, और जिस समाज में रहने के लिए हम बुलाये गये हैं, उस समाज में हमारी क्या गवाही है, यह जरा हम अच्छी तरह से सोच ले समाज में दूसरों के सामने व्यवहार करने के लिए कुछ मरियादाएं हैं मसीहियों के बारे में तो ये कहा जाता है कि इन मरियादाओं को मानते ही नहीं है हिंदी पिक्चरों में यदि किसी शराबी कबाबी लुच्चे को और गुंडे या बतमाश को दिख तो या तो मेरी होगी या इलिजबेट होगी या नैंसी होगी या मैं ये जो नाम ले रहा हूं मेरे स्वाहिम के परिवार के लोग हैं वो लोग बुरा नाम माने ये मैं मसीही जगत में बहुत पॉपलर नाम बोल रहा हूँ ना कि आप लोगों के नाम मेरी दो बहनों के नाम मैंने इसमें लिया है ये भी मैं याद दिलाओं उतर भारत में ये नाम बहुत कॉमन है ये सारे नाम पिक्चरों में लोगों के बूरे कैरक्टर के साथ जोड़ा जाता है क्यों इसलिए कि हमारी गवाही सही नहीं है और तो हमें ये सोचना पड़ेगा कि पुरिशों से प्रभू क्या उम्मीद करते हैं स्त्रियों से प्रभू क्या उम्मीद करते हैं पुरिशों से प्रभू जो उम्मीद करते हैं वो तीतुस की पत्री में उसके दूसरे अध्याय में हम पढ़ते हैं तीतुस की पत्री दूसर बारे में बोलने के बाद आप आए पुरिशों के जीवन को देखते हैं यहां हम देखते हैं पहले पद में तू ऐसी बातें कहा कर यह पुरिश से कहा गया है यह इस बात को दिखाता है कि यह सब पुरिशों के लिए है क्योंकि दूसरे पद में लिखा है अर्थात बूढ है पुरिश उसका सही एनवाद होगा अर्थात परिपक्व जो उमर में बड़े हैं और परिपक्व पुरिश है जिसका मतलब यह हुआ कि पहला पत भी सभी पुरिशों से कहा गया है तुम ऐसी बातें कहा करो तो इसका क्या मतलब है इसका मतलब यह है कि यदि प्रभु ने जन्म दिया है तो इवन आप मूँ खोल कर जो वार्ता लाप करते हैं वो प्रभु के लिए कर रहे हैं इस बात को कभी न भूलें Brethren Assemblies ने इस बात को बहुत गंभिरता से लिया है और इसी कारण Brethren मंडलियों में बच्चे अपने टीनेज में जब आ जाते हैं तब से उनको प्रोतसाहित किया जाता है कि प्रभु के वचन से कुछ पद पढ़ें चर्च में और जब कुछ और बड़े हो जाते हैं तब उ प्रभू का वचन कहता है कि ऐसी बातें कहा करो तो हम पुरुश मूँख खोलकर बोलते हैं तो वो प्रभू के लिए कर रहे हैं ऐसा प्रभू का वचन कह रहा है और कैसी बातें कहा करें? जो खरे उपदेश के योग्ये हैं आप कहेंगे हैं ब्रदर आप कैसी बात कर रहे हैं क्योंकि ऐसा हो सकता है क्या कि हम मूँ खूल के बात करें और त्री एकत्व के बारे में बोलें उधार के बारे में बोलें प्रभू के दुतियागमन के बारे में बोलें प्रभू का वच हैं तो उसका मतलब यह नहीं है कि सारी बातचित में त्री एकत्व के बारे में परमेश्वर के बारे में मंडली के बारे में चर्च डॉक्ट्रीन के बारे में जी नहीं खरे उपदेश का मतलब है कि हम जो किसी के सामने बोलते हैं या किसी को जो अडवाइस देते हैं वो ऐसा होना चाहिए कि उसके जीवन को रूपांतरित कर दे, उसके जीवन को बदल दे पुरिश जो बात्चित करते हैं, स्त्रियां भी जो बात्चित करती हैं, एक वाक के परियाप्त होता है दूसरे के जीवन को बर्बात करने के लिए, दूसरे के जीवन को दुख से भरने के लिए, या दूसरे जीवन को डाउट से भरने के लिए, ये अभी दो चार दिन के प एक लकडी का दर्वाजा लग रहा है तो जब लकडी का दर्वाजा लग रहा था या लग चुका था तो मेरी वाइफ ने आके मुझसे पूछा कि इस दर्वाजे पर पानी गर जाएगा तो यह बर्बात तो नहीं हो जाएगा मैंने का नहीं छोटा सागोन है उसके उपर पा दरवाजा लगा रहा था तो उसने का अच्छा जड़ी का दरवाजा, आप पता नहीं कितने साल चलेगा, मैंने दस साल पहले उसने कुछ बताए, दस साल पहले लख्डी का दरवाजा लगाए था और दस साल में तीन बार मुझे दरवाजे बदलने पड़े, कितने वाक्य बोले उसने हिंदी में कहा जाए सच कहा जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा उसने दो वाक्य बोले लेकिन उन दो वाक्यों से मेरे वाइफ के मन में जो लकड़ी के बारे में मुझसे ज़्यादा अच्छी जानती है खासकर सागोन बगरा के बारे में उसके मन में एकदम से वो जो शंका का बीज है उसने बोदिया जब वाइफ को मैंने याद दिला है कि भी ये चोटा सागोन है तब उसको अचानक बात याद आई कि भी चोटा सागोन के बारे में कहा जाता है कि उसको कहीं भी डाल दो वो खराब नहीं होता है लेकिन दो वाक्य के द्वारे एक आदमी ने उसके मन में वो शंका बीज बो दिया प्री भाईयों और बेहनों हम जो विश्वासी लोग हैं हमें अपनी बूली पर इतना नियंतरंड करना चाहिए कि हम जो बोलते हैं वो अरे उपदेश के रूप में लगे और खरा उपदेश जह है उसमें प्रोथसाहन भी होता है उसमें करेक्शन भी होता है उसमें मार्ग निर्देशन भी होता है इस मामले में ब्रदरन कम्यूनिटी एक बहुत पराजित हुई है लोग ब्रदरन कम्यूनिटी को छोड़ छोड के खासकर देठ्षिन भारत में छोड़ छोड़ के पिंटिकॉस्टल चर्चस में जाकर मिल रहे हैं क्यों इसलिए कि हम भाई बेहनों की आदत बहुत ही कड़वा बोलने की है आपको हो सकता है बुरा लगे बुरा लगे तो बुरा लगे लेकिन जो सच है वो मुझे बोलने ह हम एक आम सामने रखकर चाकू से काटते हैं तो दो टुकड़ा हो जाता है लेकिन जब हम जीब से काटते हैं तो सामने वाले के हजार टुकड़े हो जाते हैं इतना कड़वा हम बोलते हैं प्रभू का वचन याद दिलाता है कि पुरिश इस तरह से बात करें जो खरे मेरी वानी के द्वारा दूसरे लोगों को प्रोत्साहन मिलता है या दूसरे लोगों का जीवन चिन भिन हजार टुकडों में खंड खंड होता है। परिपक्व दीस साल का पुरिश भी हो सकता है, असे साल का भी हो सकता है। उसके साथ साथ जो लोग उमर में बड़े होने के पहले ही परिपक्व हो गये हैं। उन लोगों से ये उम्मीद की जाती है कि वे एक विशेश प्रकार का कारे करेंगे। जो परिपक्व पुरिश है उनसे उम्मीद की जाती है कि वे लोगों को सही दिशा में ले जाएंगे। बच्चों को, परिवार को, अन्य विश्वासियों को, यहां तक की मंडली को। इतना ही नहीं प्रभु का वचन ये भी याद दिलाता है कि हम जो बोलते हैं वो उपदेश के लायक हो तो इसका मतलब है कि हम जब बोलते हैं तब पर्मेश्वर के वचन में जो बाते हैं वो दूसरों से शेयर करें दूसरा तीमोथी, तीसरे अध्याय के सोला और सत्रा में हम पड़ते हैं दूसरा तीमोथी 3 का सोला सत्रा हर एक पवित्र शास्त्र पर्मेश्वर की प्रेयरना से रचा गया है और उपदेश और समझाने, सुधार ने धर्म की शिट्षा के लिए लाब दायक है ताकि पर्मे कि भी है उस उस पर वह हम अलग से देखेंगे लेकिन इस बात को याद रखें कि उपदेश समझाना इसकी जो प्राइमरी जिम्मेदारी खासकर चर्च में है वो पुरिशों की जिम्मेदारी है, पुरिश इस बात को याद रखें कि ये भारी जिम्मेदारी परमेश्वर ने उनको दी है, उसके बाद हम देखते हैं अगला पुरिशों से जो एक्सपेक्ट करते हैं सचेत, जिसका आज की भाषा में यदि अनुवात किया जाए तो जिसका मतलब है संतुलित, बैलेंस्ट, एक पुरिश को जीवन में सैक्डों निरने लेने पड़ते हैं, सैक्डों. मेरा बेटा जब कॉलिज में पढ़ रहा था, तब एक बार उसने मुझसे अनुरोत किया, डाड़ी मुझे एक मोटरबाइक दिला दीजिए, मेरे सारे फ्रेंट्स के पास मोटरबाइक है, बाहां मुझे एक निरने लेना था, मुझे मालूम था कि वो उसका इक कम्प्योटर की भी चाह है, मैंने तुरंत निरने लिया कि मोटर बाइक से उसका एक साथ ही उसी के पिछले हफते मोटर बाइक पे एक्सिडेंट होके गुजर गया था मैंने बेटे से का कि बेटा मोटर बाइक नहीं दिला सकता उसके पीछे कई कारण है और तुम जानते हो कि डाइड बहुत सोच समझ के करते हैं मैंने का लेकिन ये दि तुम मोटर सेइकल की इच्छा छोड़ दो तो मैं तुमको एक कम्प्यूटर दिला दूँगा खुश हो गया मैंने का लेकिन एक बात कम्प्यूटर का उप्योग सुर्फ ऐसे कारियों के लिए करोगे जो पदमेश्वर के नाम की महिमा करते हैं ऐसे किसी कारी के लिए उसका उप्योग ना करना जिससे पदमेश्वर के नाम का अपमान होता हो उसने तुरंत पलट कर पूछा कि डैड आपको कैसे मालूम कि कंप्यूटर का उपयोग वैसे भी होता है मैंने का रहे तुम्हारी पैदाईस से पहले मैं कंप्यूटर का उपयोग करता था इसलिए मुझे मालूम है कि उसका उपयोग क्या-क्या हो सकता है और दुरुपयोग क्या क्या हो सकता है उसने वचन दिया कि डाड मैं उसका दुरुपयोग नहीं करूँगा तो मुझे वहाँ एक निरने लेना पड़ा ये तो एक बहुत बड़ा निरने मैंने आपको बताया कल को आप किसी दुकान में राशन लेने जाते हैं वहाँ पर आप बाकाइदा लाइन में खड़े हैं और एक आदमी जबर्दस्ती आपके सामने ठास जाता है उससे किस सरे से बात करनी है अरे अबे कहके बात करनी है या निकल जाओ बाहर या भाई साब मैं आपसे पहले आया था मुझे जल्दी है आप मेरे सामने से हट जाएंगे किस तरह से बोलना है हर व्यक्ति को हर पुरिश को अपने जीवन में सेकड़ों निर्ने लेने पड़ते हैं हम क्या सोचेंगे मनसा हम क्या बोलेंगे वाचिया हम क्या करेंगे कर्मना इनमें हर बात में हमें निर्ने लेना होता है दुनिया हमको बताती है कि संतुलन की कोई जरूरत नहीं है मन मानी किये चले जाओ आप लोगोंने टीवी एड़र्टाइजमेंट देखे होंगे जिसमें बड़े विच्चित्र रूप से भोंडे तरीके से डिस्टॉर्ट की हुए चित्रा आते हैं मैंने कई बार ये जो मनोविज्यान के विद्यार्थी हैं उनसे पूछा कि इसका क्या कारण है उन्होंने बताया कि आजकल मनिश्य का जीवन इतना आसंतुलित हो गया है कि संतुलित चित्र दिखाओ तो उसको अच्छा नहीं लगता है इसलिए भोंडे चित्र दिखाए जाते हैं हम एक ऐसे युग में और ऐसे संसार में जी रहे हैं जहां संतुलिन को खराब समझा जाता है बैलन्स को खराब समझा जाता है मनमाने व्यवहार को अच्छा समझा जाता है ऐसे समाज में एक विश्वासी से यह उम्मीद की जाती है कि वो जीवन में पूरी तरह से balanced रहेगा मैंने ऐसे बहुत सारे विश्वासियों को देखा है मान लिजे कोई आप जा रहे हैं मोटर बाइक पर कोई साड़क से निकल गया, कीचर आपके उपर गर गया तुरंत मा बहन की गाली विश्वासि लोग मा बहन की गाली देते हैं कि जी हाँ देते हैं इसाई लोग तो देते ही हैं विश्वासि लोग भी देते हैं मैंने सुना है अपने कानों से सुना है कई बार मैंने बड़े डाट लगाई है कारण क्या है हम एक ऐसी दुनिया में रह रहे हैं जहां अपने आपको संतुलित रखने के बदले मन माना करने को संसार प्रोथ साहित करता है लेकिन एक विश्वासी याद रखे खास कर पुरिश परिवार में क्या करना है उसमें संतुलन होना चाहिए अपने आत्मिक वर्दानों के उपयोग में संतुलन होना चाहिए करियर के मामले में संतुलन होना चाहिए वैवाही जीवन में संतुलन होना चाहिए परिवार में होना चाहिए बच्चों से विवहार करते हैं तब संतुलन होना चाहिए मेरे एक मित्र है जिनके बच्चे बहुत ही ज़्यादा कंट्रोल में रहते हैं पत्नी भी पत्नी के सामने बिल्कुल बोलती नहीं है यह आज से बहुत साल पहले की बात है मैंने एक बार उनसे कहा कि गुरुदेव यह बच्चे आपके इतने नियंत्रण में रहते हैं और आपकी पत्नी भी बिल्कुल शांत रहती है इसका कुछ गुरु मंद्र तो बताओ तो उन्हेंने का रहे जॉंसन बहुत सिंपल है मैंने बेत की चड़ी खरीद रखी है पत्ली सी बेत की चड़ी है सुबह बच्चों को जगाने के बाद सब के आसन पर जम के चार छे चड़ी लगा देता हूं और कहता हूँ जाओ अब करो दिन भर का काम उसके बाद पत्ती को भी बिलाके पत्नी की भी सेवा कर देता हूँ और कहता हूँ कि आप जाके किचन का काम करो तो वो लोग जो है दिन भर बड़े ही कंट्रोल में रहते हैं ये संतुलन का उदाहरेड नहीं है ये अपना जो आत्म संतुलन है उसको छोड़ कर पागलों के समान व्यवहार करने का नमूना है जो मैंने आपको बताया है और हम में से कई पुरिश आत्म संतुलन छोड़ कर अपने बच्चों और अपनी पत्नियों से व्यवहार करते हैं प्रभू का वचन याद दिलाता है कि पुरिश के जीवन में संतुलन होना चाहिए वस्तरों के बारे में भी हमारे जीवन में संतुलन होना चाहिए आज बंगाल से एक जूम प्रोग्राम का अड़टाइजमेंट आये था मुझे बहुत अच्छा लगा उसमें उन्होंने बताया था कि जब आप जूम में प्रवेश करें तब माइक आफ कर दें सही बात है लेकिन उन्होंने एक बहुत विशेश बात कही थी यदि आप वीडियो कैमरा ओन करते हैं तो पहले इस तरह का वस्तर पहन लें जिससे की दूसरों के सामने आप प्रेजेंटिबल हों चानते हैं क्यों मैं तो जूम में बहुत अधिक मिनिस्ट्री करता हूँ और ये मॉबाइल पे नहीं है मेरे सामने तो बाकाइदा कंप्यूटर का बड़ा 24 इंच का स्क्रीन है जिस पर मैं देखता हूँ मुझे कई बार मैं सर पीट लेता हूँ कि लोग अधोवस्त्र में ही बैठे हुए हैं प्रभू की उपस्तिती में एक बार तो ऐसा हुआ कि मेरा जो को एड्मिन था उसने जल्द बाजी में फोन लगाए कि जॉंसन सर जॉं प्रभू की उपस्तिती में बैठे हैं प्रभू की उपस्तिती के बारे में पुराने नियम तो ये कहता है कि जब हम वेदी पर चड़ते हैं तब हमारा टखना भी नंगा नहीं दिखना चाहिए परमेश्वर सजा देंगे और ये ये पद आपको नहीं मालूम है तो जरह प प्रदरशन कर रहे थे इवन अपने वस्त्रों के बारे में आत्मनी इंत्रण होना चाहिए मित्रों को इन सब के लिए प्रभू के वचन में स्टेट्मेंट्स है पद है सब बताने का समय नहीं है मैं बोलता जा रहा हूं मित्रों के बारे में कैसे चुनते हैं हम समाज में ह हर एक से अच्छा सोहार्दर रखें लेकिन उसका मतलब नहीं है कि समाज का हर शराबी कबाबी लुच्चा हमारा फ्रेंड हो दूसरों से अच्छा संबंद रखना और दूसरों को इस तरह के लोगों को फ्रेंड बनाना दोनों एक चीज नहीं है इवन हम जो हॉबी अपने जीवन में चुनते हैं उसमें भी आत्मसेयम होना चाहिए हम अपने समय का उपयोग करते हैं उसमें भी आत्मसेयम होना चाहिए मुझे याद है कुछ साल पहले की बात है संडे को चर्च अटिन कर रहे थे और आधा चर्च हुआ था कि पीछे किसी के गिरने की आवाज मुलक के देखा तो पता चला कि एक सज्जन आराधनया की बीच में सो गए थे और सो के कुरसी से नीचे गर गए थे क्या हुआ पिछली रात भर तीवी पर ये लाइव देख रहे थे कोई तो भी स्पोर्ट्स या गेम था मेरे पास ना तो टीवी है ना स्पोर्ट्स गेम मैं देखता हूँ टीवी ना होने के करेंड मैं आप लोगों से ज़्यादा धर्मी नहीं हूँ टीवी इसलिए नहीं कि मेरे पास फुरसत नहीं है और यदि होता तो भी रात बर इस तरह से लाइव देखने की कभी मैं कोशिश नहीं करता लेकिन रात बर देखा आपकी हुई नीन खराब उसके बाद आप आए संडे कोई चर्च में तो टपकेंगे नहीं तो और क्या होगा हमें अपने जो हॉबीज हैं उसमें आत्म नियंतरण होना चाहिए समय हम किस तरह से खर्च करते हैं ऐसे बहुत सारे मसीही भाई हैं जो सारा कसमें राजनीती पे चर्चा में बिताते हैं देखिए मैं एक बात आपको बताओं आप 24 गंटे नहीं यदि आपको एक दिन में सो गंटे दे दिये जाएं सो गंटे आप चर्चा करें तो अभी भारत की जो राजनीती है उसमें बाल भर भी आप अंदर नहीं ला सकते यदि आप अपना सारा समय उसके लिए खर्च करते हैं तो आपका टाइम मैनेजमें में भी संतुलिन नहीं हैं दुनिया विश्वास को इस बात के लिए प्रोचसाहित करती है कि ऐसी चीजों पर समय बिताएं जो उनके समय को बर्बात करती है पुरिशों से प्रभु का वचनियाद दिलाता है संतुलित रहो बैलेंस रहो ना के विल अपनी बात्चित में बलकि अपने चॉइस में और समय की उपयोग में त कि बड़ा लंबा चहरा बना के लोगों के सामने बैठे हुए हैं कोई आके यदि आप से कहें भाई साब भाई साब चार बार कहें तब मुड़कर बड़े ही क्रोध के साथ उसको देखें जिससे की आपकी नजर उस पे पड़े तो वो काप जाए प्रभु का वचन जब कह गंबिर हो तो उसका मतलब यह नहीं है पुरिश गंबिर हो उसका मतलब यह है कि जीवन में उसके सामने जो चीजें आती हैं उनमें से हर चीज को वो गहराई से जाचें यह प्रभु के वचन में जो गंबिरता शब्द का उपयोग है उसका मतलब यह है कि हम हर चीज को गह को जाचना पड़ता है मुझे याद है 1981 में जब मैं पहली बार इंडिया से सिंगपूर जर्णलिजम पे स्कॉलर्शिप एक पढ़ाई के लिए गया सिंगपूर एरलाइन दुनिया में सर्वो तम उस समय नशीले पदार्थ मुफ्त में सर्व करता था और हिंदुस्तानी लोग उस फ्लाइट से जाना बहुत पसंद करते थे जितना चाहे पीओ जितना चाहे पीओ स्थिती यह होती थी कि सिंगपूर पॉँच्टें पॉँच्टे ईन में से ज्यादा तरको खेंच के बाहर ले जाना पड़ता था खेंच के बाहर ले जाकर डालो और उसकी अब लोग तो मजे ले लेकि कोई पे पदार्थ पी रहे हैं, और हाथ बढ़ा रहे हैं खुशी-खुशी, मैंने सोचा कि होगा, कोका कोला या फैंटा होगा, उस समय इंदोस्तान में कोका कोला बहुत मिलता था, फैंटा भी मिलता था, होगा, धीरे-धीरे जब मेरी बारी आई तो वो जो एर हॉस्टस थी, उसने मेरे सामने रखा, मैंने उसको उठा के देखा, एक नजर में पता चल गया कि ये तो वाइन है, नशा करने वाला, सर्वोत्पम, मैंने कहा कि इन्हों मुझे इसके बदले, कोका कोला या फैंटा की एक बोतल दे दीजे, उसको लगा कि ये हिंदुस्तानी पागल तो नहीं है, इसका दिमांग तो नहीं खराब हो गया, चॉइस, हमें से हर व्यक्ति को जीवन में छोटी से छोटी बात से लेकर बड़ी से बड़ी बात में चॉइस करना होगा, ये मैं अपने जीवन से जो उदाहरण बता रहा हूँ, इसलिए नहीं बता रहा कि मैं आप लोगों से ज़्यादा धर्मी और पवित्र और स्वर्ग से उत्रा हुआ फरिष्टा हूँ, अपने जीवन से इसलिए बता रहा हूँ कि मेरी जो आप बीती है, जब आप सुनेंगे तब आपको समझ में आएगा कि आपके साथ जो है, आप बीती क्या होगी? हमको गंभीरता से हर चीज का मूल लियांकन करना होगा कि ये मेरे लिए उचित है या अनिचित है, मैं ये करूंगा तो प्रभू के नाम की महिमा होगी या प्रभू के नाम का दूसरों के सामने उपहास होगा, ये सोचकर हमें ये सारे काम करने चाहिए, तो प्रभू हर पुरिश को अपने जीवन में गंभीर होने शाहिए, हर चीज को गंभीरता से मूल लियांकन करे, उसके बाद उसको करे, अगला शब्द है सैयमी, ये भी गंभीर से संबंदित है, सैयम का मतलब है आत्म नियंत्रण, मेरे आपके सामने बहुत सारे आउसर आएंगे, ये करो, वो करो, ये करो, बच्चों को यदि मिठाई मिल जाती है, तो एक खाया, दो खाया, तीसरा खाया, चौथा, उसको समझ में नहीं आता है, कि दो या तीन टुकड़ा खाने के बाद यदि वो खायेगा, तो उसका पेट में दर्द होगा, इसलिए प्रभू का वचन याद दिलाता है, कि पूरिशों को अपने जीवन में आत्म नियंतरन दिखाना चाहिए, सबसे ज़्यादा व्यापक जो पाप है, वो आत्मि नियंतरन का पाप है, पुत्पत्ति में स्त्री ने देखा कि फल और बोप्रे देखने में मन भाव और बुद्धी देने के लिए इच्छा करने योग्य है आत्म नियंत्रन भूल गई वो ये भूल गई कि पडमेश्वर हर शाम उनसे बात करने के लिए आते हैं और यदि इसको खाना ही है तो जब पडमेश्वर आज शाम को जब वारतालाप के लिए आएंगे तब पडमेश्वर से कहा जा सकता है कि प्रभू उसको देखके मेरा मन डोल गया और उसको खाने के लिए कोई तरीका हो तो मुझे दे दीजिए आत्मिनियंद्रंड के बदले क्या किया उसने? मन चल गया, खालिया, पती को दिया कम से कम पती तो आत्मिनियंद्रंड कर सकता था उसने भी नहीं किया पडमेश्वर ने उस पेड के चारों तरफ कोई बाड नहीं बांदी थी पडमेश्वर ने सिर्फ मना किया था और पडमेश्वर न से उम्मीद करते थे कि इस पेड को तुम रोज देखते, इस फल को तुम रोज देखते लेकिन आत्म नियंत्रण के कारण उससे अलग रहना नहीं समझा पाप में फस गए और पिछले 6000 साल दुनिया में उसके कारण कितना पाप और कितनी बुराई है प्रिय भाईयों हर पुरिश को अपने जीवन में आत्म नियंत्रण प्रदरशित करना चाहिए ये मैं याद दिला रहा हूँ आगे हम देखते हैं दो पद मैं आपको बता देना चाहता हूँ इफीसियों की पत्री, दूसरे अध्याए एक से लेकर तीन पद जरह नोट कर लें ये उन लोगों के बारे में हैं जिनके जीवन में आत्म नियंत्रण नहीं था उद्धार के बाद प्रभू चाहते हैं कि आत्म नियंत्रण हो उसके साथ साथ पहला युहना 2, 15 और 16 भी जरह नोट कर लें ये दोनों पद इस बात को याद दिलाते हैं कि हम जिस दुनिया में रह रहे हैं, वहां हमारा दुश्मन, ये संसार, शैतान हमारे अंदर जो पाप स्वभाव है, वे हमको भोग की और, विलासिता की और, अति भोग की और ले जा रहे हैं लेकिन प्रभू का वचन याद दिलाता है कि एक पुरिश का अपने जीवन में आत्म नियंत्रण होना बहुत जरूरी है वो, ये दुनिया उसको भोग या भोग विलासिता को की ट्रेनिंग देता है, उससे दूर रहना चाहिए इसके बाद पुरिशों के लिए आगे हम देखते हैं कि उसका विश्वास पक्का हो विश्वास पक्का हो का मतलब है नमबर वन, प्रभू के वचन में पूरी तरह से वो विश्वास करता हो नमबर दो, वो विश्वास दूसरा के सामने घोशना करने के लिए, बताने के लिए तयार हो इस बात को याद रखें, विश्वास करना और पक्का विश्वास होना ये दोने एक बात नहीं है जब पहले बार कोई व्यक्ति साइकल चलाता है, उससे यदि पूछा जाए कि साइकल चला लेते हो क्या और यदि वो जवाब देता है कि मैं साइकल चला लेता हूँ, तो उसका मतलब ये नहीं है कि आपके शहर में जो लोग आके तीन-तीन दिन बिना उत्रे साइकल चलाते हैं, उसका मतलब ये नहीं कि ये लोग वैसा ही चला लेंगे एक ने जिन्दगी पर practice की है इसलिए वो cycle चलाने में पक्का है एक चला लेता इसी तरह से जिसने विश्वास किया है उसके जीवन में विश्वास है लेकिन विश्वास का पक्का होने का मतलब यह है कि प्रभू के वचन के प्रती इतना समर्पन अब उसके जीवन में है कि उसको लज्जित होने की जरूरत नहीं है दूसरा तिमोती दूसरे अध्याय के पंद्र हुए पद में हम क्या पढ़ते हैं दूसरा तिमोती दो का पंद्रा ये एक पुरिश से कही गई बात है और ऐसा काम करने वाला ठहराने का प्रयत्नकर जो लज्जितना होने पाए कैसे लज्जितना होने पाए जो सत्य के वचन को ठीक रीती से काम में लाता हो विश्वास में पक्का जो व्यक्ति है वही है जो सत्य के वचन को ठीक रीती से काम में ला सकता है इसका एक और अन्वाद भी हो सकता है ग्रीक भाशा से और वो अन्वाद है जो सत्य के वचन को सही रीती से विभाजित कर सकता हो आप कहेंगे सत्य के वचन को विभाजित करने की जरूरत क्या है इसलिए कि ये जो सत्य का वचन है, पुराने नियम के विश्वासियों के लिए जो आग्या है, नए नियम के विश्वासियों के लिए जो आग्या है, येहूदियों के लिए जो आग्या है, इन सब आग्याओं में आंतर जानना जरूरी है, इसलिए सत्य के वचन को सही रीती से विभाजित करना जरूरी है तो प्रभू का वचन याद दिलाता है कि विश्वास में पक्का हो मतलब प्रभू ना केवल प्रभू इश्व में जो विश्वास है परमेश्वर के वचन के प्रती जो विश्वास है वो भी पक्का होना चाहिए आखरी बात जो इस पद में हम पूछा जाता है दुनिया में सबसे बड़ी शक्ति कौन सी है। वे इस बात को कहते हैं कि मृत्यू के बाद दुनिया में सबसे बड़ी शक्ति है स्नेह आपसी प्रेम इतनी बड़ी शक्ति है कि मरे हुए को पुनर जीवित कर सकता है। अब मैं जो कह रहा हूं उसके कारण किसी डेट बड़ी के पास जाके उससे प्रेम करना शुरू करें। मरे हुए को पुनर जीवित कर सकता है का मतलब है जो अपने जीवन में किसी कारण से मृत अवस्ता में हैं स्नेह उस व्यक्ति को पुनर जीवित कर सकता है। इतना शक्तिशाली इतनी शक्तिशाली चीज है वो मैं चुकि बहुत ट्रैवल करता हूं लोगों से मिलता हूं मुझे अक्सर ये शिकायत मिलती है। मसीही जगत में प्रेम नहीं है आपसी प्रेम नहीं है गैर मसीही लोग मसीहियोंसे ज़ादा प्रेम करते हैं सुना है क्या आपने यह एक ऐसा प्रस्ताव है जो एक विश्वासी के मुझसे कभी नहीं आना चाहिए लेकिन मैं अक्सर सुनता हूँ और जब मैं सुनता हूँ तो मैं रुक कर उस भाई से या बहन से पूछता हूँ आपके कहने का मतलब यह है क्या कि मसीही जगत में कोई आप से ढंग से स्नेह नहीं करता या प्रेम नहीं करता तो कहते हैं, हाँ brother, मसीह-जगत में कोई भी आदमी ढंक से प्रेम नहीं करता. मैं अक्सर पलट कर उनसे पूछता हूँ, आप किसी को प्रेम देते हैं? क्या आप किसी से प्रेम करते हैं? तो उनका जभाब होता है, क कोई मुझसे प्रेम नहीं करता, तो मैं क्यों करूँ वो लोग इस बात को भूल जाते हैं कि मसीही सनेह या मसीही प्रेम का नमूना ये नहीं है कि तुम मुझ से करोगे तो मैं तुम से करूँगा फिलिपियों की पत्री दूसरा अध्याय हमको याद दिलाता है कि जो नजरिया प्रभु ईशु का था वो नजरिया तुमारा होना चाहिए प्रभू का क्या नजरिया था, पडमेश्वर का क्या नजरिया था, युहनातीन सोला में हम देखते हैं क्योंकि पडमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया, जगत का मतलब उत्पती से लेकर प्रभू जब तक दुनिया का अंत नहीं होगा, तब तक जन्मा हुआ हर पापी, हर कुकरमी हर दुष्ट उससे प्रभू ने प्रेम किया उसने प्रभू से नहीं किया प्रभू ने उससे प्रेम किया और प्रभू ने ना केवल उससे प्रेम किया उस प्रेम के कारण अपने स्वेम के जीवन में जो सबसे मूलिवान चीज थी अपना एकलोता पुत्र दे दिया जिससे कि वो उस निकम में कुकरमी नालाएक के लिए अपना जीवन दे मसीही प्रेम का जो मॉडल है वो यह है और इस कारण जब प्रभु का वचन कहता है कि प्रेम पका हो तो वो इस बात को याद दिलाता है कि एक मसीही को बिना शर्त के बिना कंडिशन के दूसरे मसीहियों से और गैर मसीहियों से प्रेम करना चाहिए आप कहेंगे ब्रदर बहुत कठिन है मैं कहां कह रहा हूं कि यह आसान है और मैंने थोड़ी कहा है कि आप प्रेम करें आप करें यह अच्छा है यह तो मैं कहूंगा क्योंकि यही तो मैं आपको बताना चाहता हूं लेकिन आप प्रेम करें और आपका प्रेम पक्का हो ये प्रभु का वचन है जो कहता है मैं प्रभु का वचन पढ़ रहा है अपना वचन नहीं सुना रहा आपके सामने पुरिश आज जो प्रभु का वचन सुन रहे हैं सभी को मैं याद दिलाना चाहता हूँ प्रभु का वचन याद दिलाता है कि प्रेम पक्का हो, आज जो पुरिश यहां हैं, वे इस प्रेम को समझ कर, इस प्रेम को अपने जीवन में प्रदरशित करके, पुरिश के समान, पुरिशोचित व्यवहार, पुरिश के लिए उचित, पुरिशोचित व्यवहार करें, धीरेज पक्का हो धीरेज का मतलब क्या है? हो जाएगा सबर रखो, हो जाएगा सबर रखो ये हर पुरिश में होना चाहिए मैं इस बात को याद दिलाना चाहता हूँ आज जो लोग सुन रहे हैं इंदमें से बहुत सारे पुरिश शादी शुदा है हो सकता है आपको पत्नी के जीवन में बहुत सारी बातें पसंद ना हो उसको शांती के साथ बताईए प्रभू से प्रार्थने की जो धीरेज रखिए आँ बहने कहेंगे जांसन ब्रदर अच्छा हुआ मेरे पती अनावशिक रूप से डांटते रहते हैं ये सरफ भाईयों के साथ नहीं है मैं अभी भाईयों से बोल रहा हूँ इसलिए भाई बोला बहनों की जीवन में भी धीरेज होना चाहिए ये बात बोलके मैं अब जरा भाईयों की और लोटता हूँ दीरेज पका होना चाहिए चाहे आपकी पत्नी हो आपका बच्चा हो या अन्य विश्वासी हो हम सबके साथ एक परेशानी क्या है हम दूसरों से पवित्र जीवन की उमीद करते हैं दूसरों से अथा प्रेम की उमीद करते हैं दूसरों से मदद की उम्मीद करते हैं लेकिन जब दूसरों के जीवन में ऐसा नहीं होता तो हमारा धीरज टूट जाता है प्रभू का वचन याद दिलाता है कि जो परमेश्वर के बच्चे हैं खास कर जो पुरिश हैं उनके जीवन का अगला गुण होना चाहिए धीरज रोमेश्वर की पत्री पांचों अध्याए एक और दो पद एक से लेकर चार पद धीरज के बारे में बहुत सारी बातें बताते हैं रोमेश्वर पांच एक से हम पढ़ते हैं जब हम विश्वास से धर्म इठरे तो अपने प्रभूई ईश्व मसी के द्वारा पदमेश्वर के साथ मेल रखें जिसके द्वारा विश्वास के कारण इत्यादी इत्यादी और तीसरा पद केवल यही नहीं वरन हम क्लेशों में धीरज रखें क्लेशों में घमन करें यही जानकर की क्लेश से धीरज और धीरज से खरा निकलना और खरे निकलने से आशा उत्पन्न होती है इसका मतलब यह है कि धीरज अपने आप में अलग थलग पड़ा हुए गुण नहीं है अन्य मसीही गुणों के साथ जुड़ा हुआ है एक जंजीर को तोड़ने के लिए सिर्फ उसका एक सेक्शन तोड़ना परियापत है जंजीर तूट जाता है उसी तरह से मसीही जीवन में बहुत सारी बाते हैं जिसमें से एक कड़ी है जंजीर उस जंजीर की एक कड़ी है धीरच और यदि वो हमारे जीवन में ना हो तो वो जंजीर टूट जाएगी प्रिये भाईयों आज आपके सामने प्रभू के वच्छन से इन बातों को बोलने के लिए प्रभू ने मेरी मदद की उसके लिए मैं प्रभू का शुक्र गुजार हूँ मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ ऐसी बातें कहा कर हमारा वारताला बहुत महतोपूर्ण है जो खरे उपदेश के योगे है हमारा वारताला पैसा होना चाहिए कि जो हमारी वाणी सुने वो हमारी वाणी के द्वारा प्रभु की वाणी सुने परिपक्क्व पुरिश पुरिशों से ये उम्मीद की जाती है कि उद्धार के बाद जल्दी से जल्दी वो अपने जीवन में मेच्चुर हो जाएंगे सच्चेत या संतुलित प्रभु का वचन पुरिशों से ये उम्मीद करता है कि वे लोग अपने जीवन में बहुती संतुलन से भरा हुए जीवन बिताएंगे गंबीर हर चीज को हसी मजाक तमाशे में लेने के बदले हर चीज को गंबीरता से ले संयमी इसके पीछे उसके पीछे इसके पीछे भागने के बदले जीवन में आत्म संयम दिखाएं विश्वास पक्का होना चाहिए प्रेम पक्का होना चाहिए दीरज पक्का होना चाहिए ये बातें प्रभु का वचन पुरिशों से कहता है आज क्लोसिंग में एक या दो बातें और कहकर मैं क्लोस करना चाहता हूँ वो यह है मेरे प्रीय भाई और बहनों मसीही जगत में हमारे सामने जिन लोगों ने जीवन के आदर्श रखे हैं खासकर उत्तर भारत में जिनों ने जीवन का आदर्श हमारे सामने रखा है और उन्होंने हमको वही सिखाया जो उनके जीवन में है यदि हिंदी पिक्चरों में यदि जैसा मैंने इसके पहले बताया समाज के सबसे कुकर्मी पुरिश ईसाई दिखाये जाते हैं समाज की सबसे कुकर्मी स्त्रियां यदि ईसाई दिखाई जाती हैं तो उसमें हम का ही दोश है मुझे और आपको जिन लोगों ने ट्रेन किया उन में से कई लोगों का जीवन असंतुलित था मैं सबकी बुराई नहीं कर रहा लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग थे जिनने हमको जो ट्रेनिंग दी उसके कारण हम भी असंतुलित हो गए प्रभू का वचन इसको ब तो मंदली में हमारा जो योगदान होना चाहिए वो कभी नहीं हो पाएगा बलकि मंदली के लिए हम मैं आप चाप के कारण बन जाएंगे प्रभू करें ऐसा नहो आज इस तरह से प्रभू ने जो मौका दिया उसके लिए मैं प्रभू का शुक्र गुजार हूं मंदली का भी शुक्र गुजार हूं प्रभू के नाम की स्थूति हो अन्यावाद भाई